Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, प्रेगनेंसी में बहुत सारे ऐसे लक्षण होते हैं जिन्हें आपको भूल कर भी अनदेखा नहीं करना चाहिए। चाहे आप गर्भावस्था के बारे में कितना भी पढ़ें और कितना भी सुने, मगर यह पता लगाना बहुत ही मुश्किल है कि नौवें महीने में या आखिरी तिमाही में आपको कौन से लक्षण हो सकते हैं और कौन से नहीं। दोस्तों, कुछ ऐसे लक्षण भी होते हैं जिन्हें आपको जानकर बिल्कुल भी अनदेखा नहीं करना चाहिए और तुरंत डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। गर्भावस्था में ऐसे कौन से लक्षण हैं, आज हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे और उम्मीद करूंगी आज की ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे। अच्छी लगे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। देखिए, प्रेगनेंसी के दौरान जो आपकी आखिरी तिमाही अगर चल रही है उसमें आपको बेहोशी जैसा या बहुत अधिक चक्कर आ रहे हैं। बेहोशी या चक्कर आना इस बात का संकेत हो सकता है कि या तो उस दिन आपने अच्छे से खाना नहीं खाया है या इसका मतलब ब्लड प्रेशर का कम होना भी हो सकता है। प्रेगनेंसी की शुरुआत में ये आम बात है, या इसलिए है क्योंकि प्रेगनेंसी में हार्मोन्स चेंज होते हैं, प्रोजेस्ट्रॉन आपकी रक्त वाहिकाओं की दीवार को बहुत ही कमज़ोर कर देता है, इसके कारण कभी-कभी आपको चक्कर आ सकते हैं। लेकिन अगर तीसरी तिमाही में आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपको बेहोशी जैसा लग रहा है, चक्कर लग रहे हैं, तो आपको डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। पेट के निचले हिस्से में दर्द होना, देखिए पेट के एक या दोनों तरफ या फिर निचले हिस्से में तेज़ दर्द होने पर तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। ये किसी गंभीर बात का संकेत हो सकता है। हो सकता है कि लीगामेंट में खिंचाव आ गया हो, जो गर्भावस्था में अक्सर हो जाता है। इसके और भी कारण होते हैं, जैसे कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी शुरुआती दौर में होती है, गर्भपात के ज़्यादा से ज़्यादा जो चांसेस होते हैं वो पहली तिमाही में होते हैं। समय से पहले प्रसव, मतलब कि आपको डिलीवरी पेन होना, वो आपको तीसरी तिमाही में हो सकता है, या फिर आपका जो फाइब्राइड होता है वो अपनी जगह से हट जाता है, ब्लड ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाती है, अपरा जो आपकी प्लेसेंटा है वो आपका जगह से हट जाना, बच्चे के जन्म से पहले ही गर्भाशय की दीवार से अलग हो जाता है, इसके कारण भी आपको दर्द महसूस हो सकता है। तो ऐसी किसी भी स्थिति में आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। पेट के बीच में या ऊपरी हिस्से में दर्द होना, देखिए उल्टी के साथ, मतली मिचली के साथ, इसके बिना पेट के ऊपरी और बीच के हिस्से में तीखा तेज दर्द कई बातों की तरफ इशारा करता है, जैसे कि एसिडिटी, जलन, पेट में इन्फेक्शन या फिर गंदा खाना। गंदे से मेरा मतलब है जिसमें कि विषाक्त हो या फिर जो भी अच्छा बना हुआ खाना ना हो, उसे खाने से आपको पेट में इन्फेक्शन होने का खतरा बहुत ज़्यादा हो जाता है।
तो ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। योनि से रक्तस्राव हो रहा है। देखिए, गर्भावस्था की शुरुआत में खून के धब्बे या बिना दर्द के हल्का रक्तस्राव होना आम बात है। यह आमतौर पर अपने आप ठीक हो जाता है। इससे बच्चे को कोई भी नुकसान नहीं होता है। गर्भावस्था के किसी भी चरण में ब्लीडिंग होने पर आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। ये एक गंभीर समस्या भी हो सकती है। ब्लीडिंग सामान्य माहवारी में होने वाले रक्तस्राव से अलग और कम प्रभाव वाला होता है। इसका कलर भी अलग होता है, इसमें इतना दर्द भी नहीं होता है। लगातार पीठ या पेट में दर्द के साथ अगर आपको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है तो ये गर्भपात का भी संकेत हो सकता है। अगर आपको लगातार पेट या पीठ में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और ब्लीडिंग हो रही है तो ये गर्भपात का संकेत हो सकता है। अचानक आपको बिना दर्द के ब्लीडिंग होने लगे तो ये हो सकता है आपका प्लेसेंटा जगह से हट गया है कि या फिर नीचे आ गया है। 18 से 20 हफ्ते के बीच में ऐसा होना थोड़ा सा देखा जाता है कभी-कभी, लेकिन आपको इसमें तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए क्योंकि आपका जो आपका प्लेसेंटा होता है उसी से आपके बच्चे को सारा भोजन मिलता है, सब चीज़ें मिलती हैं और अगर वो डिस्कनेक्ट हो जाता है या फिर वो अपनी जगह से हट जाता है तो बच्चे का विकास बाधित हो सकता है। प्रेगनेंसी के अंतिम चरण में खून के धब्बे के साथ आपको गहरा ब्लीडिंग होना भी आपके प्लेसेंटा के हटने का संकेत होता है। तो ऐसे किसी भी लक्षण को आपको अनदेखा नहीं करना है। अगर आपको लगातार उल्टियाँ हो रही हैं, देखिए अगर आप दिन में दो या तीन से अधिक उल्टी कर रहे हैं तो आपको पानी की कमी हो सकती है। इससे बच्चे को नुकसान पहुँचने की आशंका तो कम होती है, फिर भी बहुत ज़्यादा उल्टी होने के कारण आपके शरीर में बहुत अधिक कमजोरी आ सकती है। इसलिए आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए क्योंकि कभी-कभी डायरिया होने का खतरा हो सकता है और ऐसी कंडीशन में आपके बच्चे को परेशानी हो सकती है। अगर आपका शरीर का तापमान 99.5 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक है, सर्दी और फ्लू में कोई लक्षण नहीं है, तो आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए क्योंकि बिना लक्षण के बॉडी का तापमान ज़्यादा होना भी आपके लिए अच्छा नहीं होता है। अगर आपको धुंधला और चमकती तेज़ रोशनी दिख रही है तो आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए क्योंकि कभी-कभी प्रेगनेंसी में ऐसी प्रॉब्लम भी हो जाती है। हाथों पैरों में बहुत अधिक सूजन आना, सूजन या फुलाव आना, तो ऐसी समस्या होने पर भी आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए क्योंकि अगर आप ऐसा महसूस कर रही हैं तो हो सकता है या तो आपका बीपी बहुत ज़्यादा हाई हो गया है और हाई बीपी में भी परेशानियां हो सकती हैं। तेज़ सिर दर्द जो ठीक ही नहीं हो रहा है, अब दो तीन घंटे से अधिक है, साथ में पूरे शरीर पर सूजन और दृष्टि में परिवर्तन महसूस कर रही हैं, तो ऐसे में भी आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। यूटीआई हो, अगर आपको टॉयलेट जाते समय जलन महसूस हो रही है, बार बार पेशाब करने की इच्छा हो रही है, टॉयलेट जाते हैं तो टॉयलेट आता नहीं है, दर्द जलन महसूस होना, मितली, थकान, पसीना आ रहा है, पेट के नीचे हिस्से में दर्द हो रहा है, तो ऐसे में तुरंत आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। बहुत अधिक प्यास लग रही है तो हो सकता है आपको डिहाइड्रेशन हुआ हो और पानी की कमी से आपके शरीर में बहुत ज़्यादा समस्या भी हो सकती है। और हमेशा की तुलना में बहुत ज़्यादा टॉयलेट आप जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्यास आपको लग रही है, तो ये भी हो सकता है कि आपको गेस्टेशनल डायबिटीज़ हुई हो। पूरी बॉडी पर खुजली होना भी अच्छा नहीं माना जाता है, ये भी किसी न किसी प्रॉब्लम का संकेत होता है। हल्की खुजली होना चिंता की बात नहीं है, आपके गर्भ में बढ़ रहे बच्चे के कारण ऐसा हो सकता है, लेकिन खुजली अगर ज़्यादा है तो आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। योनि से तरल मतलब लिक्विड बाहर निकलना, देखिए सैंतीसवें सप्ताह में गर्भावस्था से पहले योनि से तरल रिसाव इस बात का संकेत होता है कि आपकी पानी की थैली फट गई है। लेकिन अगर एक बार पानी की थैली फटने के बाद अगर आपकी डिलीवरी ना की जाए तो बच्चे में संक्रमण फैलने की संभावना बढ़ जाती है और किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो सकता है। लग, अगर आपको सैंतीसवें सप्ताह से पहले ऐसा महसूस हो रहा है कि आपको योनि से लगातार रिसाव महसूस हो रहा है तो तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि आपकी पानी की थैली फट गई हो और बच्चे को आपको संक्रमण से बचाना चाहिए। अगर बच्चे की हलचल कम महसूस हो रही है, 24 घंटे तक आपको देखना चाहिए कि बच्चे की कितनी मूवमेंट हो रही है, और अगर आपको काफ़ी कम महसूस हो रही है तो तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि अगर बच्चे की मूवमेंट में कमी आ रही है तो हो सकता है कोई ना कोई समस्या ज़रूर हो। तो इन चीज़ों का ध्यान आपको आखिरी तिमाही में ज़रूर रखना चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching Pregnancy Care with Megha. Thank you. नमस्कार।